Hey hi, this is Shruti and welcome to AT Classes. Here we provide engineering content. So if you are new, please do subscribe our channel. इस वीडियो में आपको सिलेक्शन ऑफ Sensors के बारे में बताने वाली हूँ। फिर सेंसर और ट्रांसड्यूसर के डेफिनेशन भी बताऊँगी, तो आप ये वीडियो एंड तक देखना। तो सबसे पहले जो मेजरमेंट होता है वो एक मैकेट्रॉनिक सिस्टम का इम्पोर्टेंट पार्ट होता है। तो अभी मेजरमेंट सिस्टम का मेन फंक्शन क्या होता है कि वो सिस्टम से सारी इंफॉर्मेशन कलेक्ट करे और उसको माइक्रो प्रोसेसर में स्टोर करे ताकि पूरा सिस्टम उस पर ऑपरेट करे। वही यहाँ पे लिखा है measurement is important part of the mechatronic system. Main function of the measurement system is to collect information of the system and feed it to the microprocessor to control whole system. फिर अभी आते हैं मेजरमेंट सिस्टम के कौन से कौन से पार्ट्स होते हैं। तो first is sensor, second transducer और थर्ड होता है सिग्नल प्रोसेसिंग डिवाइस। तो अभी क्या ये सारे जो ये सारे जो पार्ट्स है वो हम लोग बहुत वाइड स्केल पे यूज़ करते हैं, इसलिए उसकी अवेलेबिलिटी बहुत ज़्यादा है। इसलिए और उसमें क्या होता है, अवेलेबिलिटी तो ज़्यादा है ही, बट उसमें बहुत सारे टाइप्स भी है, वैरायटी है, जिसकी वजह से क्या होता है, जो भी मैकेट्रॉनिक्स का डिज़ाइनर होता है उसे ये सिलेक्ट करने में बहुत प्रॉब्लम होती है कि कौन सा सेंसर लेना चाहिए, कौन से सिस्टम के लिए कौन सा ट्रांसड्यूसर सिलेक्ट करना चाहिए। तो इसलिए ये सब प्रॉब्लम अवॉइड करने के लिए कोई भी डिज़ाइनर को एक principle, principle of working of commonly use sensor and transducer पता होना चाहिए। मतलब कोई भी बेसिक ट्रांसड्यूसर और सेंसर है तो उसका प्रिंसिपल पता होना चाहिए कि कहाँ कहाँ पे यूज़ होता है। एडवांटेजेस क्या होते हैं सेंसर के? अभी कोई भी आ, हमारा मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम है, अगर उसमें कोई भी पार्ट ख़राब हो गया तो जो सेंसर अलार्म होता है वो जो ऑपरेटर है उसको उन लोगों को बता सकता है कि उसमें क्या ख़राब हुआ है, कौन सा पार्ट ख़राब हुआ है, ताकि पूरा सिस्टम चेक ना करना पड़े। फिर जो रिक्वायरमेंट होती है स्किल्ड लेबर्स की, वर्क एक्सपीरियंस वर्कर्स की, वो कम हो जाती है क्योंकि सब मशीन बेस्ड होता है। एक बार आप कोई भी वैल्यू उसमें पुट कर देते हो, उस हिसाब से वो वर्क करने लगता है। फिर जो ultra precision in quality product quality can be achieved, बहुत एक्यूरेट प्रोडक्ट हम लोग को मिल सकता है जो हमें चाहिए। फिर नेक्स्ट आता है Sensors. अभी Sensors क्या होते हैं? Sensor is element that produces signal relating to quality being measure. अभी सेंसर जो भी हम लोग क्वालिटी मेजर कर रहे वो जो सेंस करता है वो उस क्वालिटी को हम लोग सेंसर बोल, जो सेंस करता है उसे हम लोग सेंसर बोलते हैं। तो इन शॉर्ट वो क्या कर रहा है, कोई भी क्वालिटी है, क्वांटिटी है, जो भी चीज़ है, डिस्प्लेसमेंट है, वो सारी वो चीज़ मेजर कर रहा है। अभी इसमें क्या होता है, सेंसर का जो आउटपुट होता है वो हमेशा इलेक्ट्रिकल क्वांटिटी होती है। अगर और जो मेजर करते हैं हम लोग वो फिजिकल क्वांटिटी हो सकती है या भी कोई भी प्रॉपर्टी हो सकती है। तो हम लोग करते वो फिजिकल क्वांटिटी अगर हम लोग मेजर कर रहे हैं तो वो रिप्रेजेंट होती है आउटपुट में एज अ इलेक्ट्रिकल क्वांटिटी, वो कन्वर्ट हो जाती है।
इसका एग्जाम्पल है वेरिएबल इंडक्टेंस डिस्प्लेसमेंट एलिमेंट। इसमें क्या होता है, जो हम लोग क्वांटिटी मेजर करते हैं वो डिस्प्लेसमेंट होती है, बट जब सेंसर ये सेंस करता है तो उसका जो इनपुट होता है डिस्प्लेसमेंट का वो चेंज वो चेंज करता है इंडक्टेंस को। इन सिंपल टर्म इंडक्टेंस क्या होता है, मैग्नेटिक फील्ड की वजह से इंडक्टेंस प्रोड्यूस होता है, मतलब मैग्नेटिक फील्ड में चेंजेस हो सकते हैं अकॉर्डिंग टू द डिस्प्लेसमेंट. फिर नेक्स्ट है ट्रांसड्यूसर। तो transducer it is defined as an element which converts signal from one signal from signal from one form of energy to another. ये सिग्नल कन्वर्ट करता है एक एनर्जी से दूसरे एनर्जी तक, convert signal from one form of energy to another. फिर अभी फॉर एग्जांपल हमने एक वायर लिया जिसे हम लोग बोलते हैं कॉन्स्टेंटाइन अलॉय, जिसमें क्या होता है कॉपर और निकल का अलॉय होता है, fifty to forty five percent हम लोग इंक्लूड करते हैं इसे। तो ये इसे हम लोग सेंसर बोल सकते हैं। अभी इसे हम लोग सेंसर क्यों बोल सकते हैं, क्योंकि जब Mechanical डिस्प्लेसमेंट होता है, जैसे टेंशन, कॉम्प्रेशन, ऐसे कोई भी चीज़ें वो सेंस करता है तो वो इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस में भी चेंजेस आते हैं उसके, इसलिए हम लोग Sensors को एज ए ट्रांसड्यूसर भी यूज़ कर सकते हैं। फिर जो डिस्प्लेसमेंट सेंसर होता है वो अभी एग्जाम्पल है कि डिस्प्लेसमेंट सेंसर यूज़ होता है मूवमेंट मेजर करने के लिए, को कितना डिस्प्लेस हो रहा है। अभी कोई ऑब्जेक्ट है इसको हम लोग मूव कर रहे हैं आगे पीछे, तो सेंसर मेजर करता है कि इतने टाइम में वो इतना डिस्प्लेस हो रहा है। फिर पोजीशन सेंसर पोजीशन चेक करता है कि कौन सा एलिमेंट कहाँ पे हम लोग का रखना है, या फिर छोटी छोटी चीज़ों में वो हम लोग यूज़ कर सकते हैं। तो ये था अबाउट सिलेक्शन ऑफ Sensors, के Sensors कैसे सिलेक्ट करने चाहिए, फिर सेंसर का डेफिनेशन, ट्रांसड्यूसर का डेफिनेशन। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो please do like, subscribe and share our video. हमने चैनल पे Mechanical के और भी वीडियोस पोस्ट किए तो प्लीज़ जाके उसे भी चेक करना। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। अगर आपको इस नोट्स का पीडीएफ चाहिए तो आप हमें इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो। मैंने इंस्टाग्राम के आईडी डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दिया। So thank you and keep supporting.